हर हर महादेव दोस्तों, आज का राशिफल, चार अक्टूबर, दो हजार चोबीस, दिन शुक्रवार, मेश राशी, पारिवारिट जीवन में आपको पिता से तालमेल रखना चाहिए, उनका सहयोग आपके लिए फायदेमंद रहेगा, महत्वपूर्ण मामलों में उनसे सला जरूर लें, दिन व्यस्तता भरा होने से तनाव और ठकान महसूस करेंगे, रक्तचाप से संबंधित समस्या हो सकती है, आज गरीब कन्याओं को वस्त्र एवं भोजन का दान करते हैं, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंध होगा मरून, और भाग्य क मीटर, आपको नंबर दे रहा है, नब्बे प्रतिशत, बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है, व्रिशब राशी, पहले से चलिया रही किसी कार्य योजना के पूर्ण होने से लाभ होगा, आपको आज सरकारी काम में भी सफलता मिलेगी, धर्म कर्म के काम में भाग लेना का मौका मिलेगा, महिला साथियों और संबंधियों से सहयोग मिलेगा, आज किसी जरूरतमंद लोगों की सेवा करते हैं, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंग होगा आस्मानी, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, नवासी प् मिथुन राशी, आपके लिए सलाह है कि आज जल्दी पैसा कमाने के चक्कर में कोई भी गलत निर्णय लेने बचें, पारिवारिक जीवन में जीवन साथी का सहयोग बना रहेगा, माता की सेहत का ध्यान रखें, किसी का स्वार्थ पूर्ण व्यवहार मानसिक कष्ट देग पारिवारिक जीवन में आप सुख पाएंगे, घर का माहौल सोहार्द पूर्ण बना रहेगा, लेन देन के मामले में सतरकता बरतें किसी से कहा सुनी भी हो सकती है, आज गरीबों की मदद करते हैं तो, आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंग होगा लाल, और भाग्य का मीटर, आपको नंबर दे रहा है, अस्सी प्रतिशत, बहुत अच्छा भाग्य, आपके साथ बना हुआ है, करक राशी, शिक्षा के मामले में छातरों को आज मन को पढ़ाई पर केंदरित करना होगा, क्योंकि मानसिक भटकाव की वजह से शिक्षा में बाध सामान्य रहेगा, छोटे भाई बहनों से सहयोग पाएंगे, सेहत के मामले में आपको अपना ध्यान रखना चाहिए, और शीतल पदार्थों के सेवन से परहेस करना चाहिए, आज भगवान शिव की पूजा करते हैं, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभ अच्छा भाग्य, आपके साथ बना हुआ है, सिन्ह राशी, कार्यक्षेत्र में आज अधिकारी वर्ग से कहा सुनी करने से बचें, लव लाइफ में आज प्रेमी के साथ आपका तालमिल बना रहेगा, लेकिन जरूरी है कि ऐसा कोई वादा न करें जिसे पूरा करना कठिन हो क्योंकि इसकी वजह से रिष्टे में तनाव आ सकता है, पिता पक्ष से आपको लाभ मिलने का योग है, आज माता सरस्वती की पूजा करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंग होगा सफेद, और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है, 66 60 प्रतीशत, मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, कन्या राशी, आपको आज सुख और लाभ की प्राप्ती भी हो सकती है, लेकिन आपके लिए सलाह है कि आज कोई भी काम परमपरा से परिवार के खिलाफ जाकर न करे नहीं, तो यहाँ आपके लिए परेशानी का कार बन सकता है, वैसे आज की अच्छी बात है कि आपकी कोई मनोकामना आज पूरी होगी, आज आपकी अच्छी कमाई हो सकती है, आप आज दीर्ग कालीन निवेश के लिए भी प्लान कर सकते हैं, आज जरूरक मंद लोगों को अन्न का दान करते हैं, तो आपका दिन और भी ज जो भरंग होगा जामुनी, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, उनहत्तर प्रतीशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, तुला राशी, शाम का समय दिन की अपेक्षा अधिक सुकून से बीतेगा, आप किसी मनोरंजक कार्यक्रम का आनन्द भी लेंगे, आज किसी अप्रिचित व्यक्ती से सहयोग मिलेगा, कोट कचहरी के मामले में आपको आज सकारात्मक परिणाम मिलेगा, आज किसी निर्धन व्यक्ती को वस्तर का दान करते हैं, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंग होगा आस्मानी, और भाग्य का मी आपको नंबर दे रहा है, बहेतर प्रतिशत, उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, व्रिश्चिक राशी, व्यस्तता अधिक रहने के कारण आप थकान भी महसूस करेगे, कुछ अंचाहे खर्च भी आज करने होंगे, आप अपने लिए कुछ खरीदारी भी कर सकते है आज गरीबों में भोजन का दान करते हैं, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंध होगा जामुनी, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, बासट प्रतिशत, मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, धनुराशी, परिवार में आज आपको बड़े भाई से सहीयोग मिलेगा, सामाजिक सम्मान और प्रतिश्था की भी प्राप्ती होगी, आज शाम को आप दोस्तों के साथ पार्टी मनोरंजन का आयोजन कर सकते हैं, नौकरी में आज अचानक कुछ काम आने से आप थोड़े परेशान हो सकते हैं, आपको आज कहीं से अचानक ही लाब मिल सकता है, आज भगवान हनुमान जी की पूजा करते हैं, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंग होगा नीला, और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है, 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, मकर राशी, कम आई भी इनकी आज अच्छी रहेगी, किसी बात को तह तक जानने की चाहत रहेगी, जिससे आज शिक्षा के क्षेतर में भी आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा, आज अचानक कोई उपहार या अन्यलाभ मिलने की संभावना है, आज भगवान विश्नुजी की पूजा करेंगे तो, आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंग होगा केसरिया, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, 77 प्रतीशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, कुम्भराशी, आर्थिक मामले में आपको आज निवेश सोच समझ कर करना अल्पकालिक निवेश से आपको बचना चाहिए, पढ़ने लिखने में आपकी रुची रहेगी और आध्यात्मिक कारियों में भी आपका मन लगेगा, अल्पकालिक निवेश से आपको बचना चाहिए, आज भगवान शिव जी की पूजा करते हैं तो, आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंध होगा काला, और भाग्य का मीटर, आपको नमबर दे रहा है, 76 प्रतिशत, उत्तम भाग्य, आपके साथ बना हुआ है, मीन राशी, ससुराल पक्ष से आप लाब की उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन सलाह है कि आज सावधानी बरते नहीं तो च लग सकती है, दोपहर के बाद आलस्य बढ़ेगा और काम में मन आज नहीं लगेगा, पारिवारिक जीवन में आपको आज कुछ जरूरी काम को निप्ताना होगा, आज भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंध ह योगा मरून और भाग्य का मेटर आपको नमबर दे रहा है, 86 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है